सो गुड मॉर्निंग गाइस और आपके CRACK EXAM चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में 7 जुलाई के इंपॉर्टेंट Current Affairs को हम लोग कवर करेंगे। तो हमारा पहला प्रश्न क्या है, हाल ही में भारत में कॉमन सर्विस सेंटर की पहली ट्रांसजेंडर ऑपरेटर कौन बन गई है? तो आंसर होगा जोया खान। तो गुजरात के वडोदरा से हैं ये जोया खान, जो कि भारत में कॉमन सर्विस सेंटर की पहली ट्रांसजेंडर ऑपरेटर बन गई है। और जोया खान का उद्देश्य है समुदाय के लोगों को, यानी कि ट्रांसजेंडर समुदाय के लोगों को डिजिटली रूप से सक्षम बनाना, यानी कि उन्हें डिजिटल युग के साथ चलना सिखाना, डिजिटल युग से जोड़ना। तो ये जो कॉमन सर्विस सेंटर है, इसे सरकार के द्वारा ग्रामीण और दूर दराज के स्थानों पर ई सेवा यानी कि इंटरनेट सर्विस के लिए शुरू किया गया था, जहां पे कंप्यूटर और इंटरनेट उपलब्ध नहीं है। तो इस प्रश्न से आपको जोया खान का नाम याद रखना है। अच्छा, इसी तरह से कुछ और इंपॉर्टेंट नाम मैं आपको बताता हूं उन ट्रांसजेंडर के जो भी न्यूज में रहे थे, जैसे कि आयशा मुगल। आपको याद होगा पाकिस्तान ने एक ट्रांसजेंडर महिला को संयुक्त राष्ट्र प्रतिनिधि मंडल में शामिल किया था और ऐसा करने वाला वो पहला देश बना था। तो उन ट्रांसजेंडर का नाम यही था, आयशा मुगल। बाकी जोयता मंडल की बात करेंगे, याद रखना भारत की पहली ट्रांसजेंडर जज बनी थी ये। और प्रीतिका याशिनी भारत की पहली ट्रांसजेंडर पुलिस ऑफिसर बनी थी ये। इसके अलावा अभी आपको याद भी होगा, अभी नोएडा मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन ने सेक्टर 50 मेट्रो स्टेशन को she man metro station में बदलेगा ऐसा घोषणा की थी। और इसका नाम क्या होगा? इसका नाम होगा रेनबो स्टेशन। इसके अलावा एक और पॉइंट याद रखो कि उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में भारत की पहली ट्रांसजेंडर यूनिवर्सिटी बनेगी। बढ़ते हैं आगे। फिर है, हाल ही में किसने overdraft saving the Indian saver नाम की किताब लिखी है? तो आंसर होगा उर्जित पटेल ने। आरबीआई के पूर्व गवर्नर हैं ये उर्जित पटेल, और अभी इन्होंने ही ये किताब लिखी है जिसका नाम है overdraft saving the Indian saver, जिसे इस महीने के एंड में रिलीज किया जाएगा। अच्छा, उर्जित पटेल से कुछ याद आ रहा होगा आपको। अगर आप डेली हमारा Current Affairs का लेक्चर पढ़ते होंगे तो अभी कुछ दिन पहले ही हमने पढ़ा था, इनको National Institute of Public Finance and Policy का अध्यक्ष बनाया गया था उर्जित पटेल को ही। बाकी रघुराम राजन, ये भी आरबीआई के पूर्व गवर्नर हैं और पिछले साल इनकी एक बुक आई थी, क्या नाम था बुक का? The third pillar. बाकी सीएवी पट्टाभी राम की बात करेंगे, अभी इन्होंने बुक लिखी है जिसका नाम है फ्यूचर ऑफ हायर एजुकेशन, आपको याद होगा, जिसको रिलीज किया था हमारे vice president M Venkaiah Naidu ji ने। और डॉक्टर अदिशा दास, इन्होंने कौन सी बुक लिखी थी? The Yogini poems love and life, याद रखना ये। बढ़ते हैं आगे। फिर है, हाल ही में कौन सा देश कोयला और परमाणु ऊर्जा को बंद करने वाली पहली प्रमुख अर्थव्यवस्था बन गया है? तो आंसर होगा जर्मनी। तो अभी जर्मनी ने 2038 तक यानी कि 2038 तक कोयले से चलने वाले जो पावर प्लांट्स हैं उनको और 2022 तक न्यूक्लियर प्लांट्स को बंद करने का फैसला किया है। और ये सब किया जा रहा है CO2 emission को कम करने के लिए। इसके अलावा अभी जर्मनी ने प्रस्तावित क्षेत्रों में संक्रमण से निपटने के लिए लगभग 40 बिलियन यूरो खर्च करने की भी मंजूरी दे दी है। साथ में आपको बता दूं कि दुनिया में सबसे ज्यादा लिग्नाइट कोल को यहीं पे जलाया जाता है। लिग्नाइट कोल मतलब क्या हो गया? It is a grade of coal, coal का ही एक टाइप है। देखो, अगर आपके कंपटीशन में साइंस आती है या आपके साइंस सब्जेक्ट रहा है तो आपने मुख्य रूप से कोल की चार फॉर्म जरूर पढ़ी होंगी, एंथ्रेसाइट, बिटुमिनस, लिग्नाइट और पीट। और ये आपके एग्जाम में जरूर आता है, अगर आपके साइंस आती है एग्जाम में तो ये प्रश्न आता ही आता है। और इनमें सबसे अच्छा कोल कौन सा होता है? एंथ्रेसाइट होता है। फिर आता है बिटुमिनस का नंबर, फिर लिग्नाइट होता है और सबसे बेकार या सबसे लास्ट में होता है पीट। ये कितना कार्बन कंटेन करते हैं उसके हिसाब से ये डिसाइड होता है कौन सा अच्छा है कौन सा बेकार है। सबसे ज्यादा कार्बन होता है एंथ्रेसाइट में, नब्बे प्रतिशत से ज्यादा होता है। पीट में पचास प्रतिशत के आसपास होता है, इसलिए सबसे बेकार उसे माना जाता है। तो इसे भी आप ध्यान रखना, ये एडिशनल जानकारी मैंने आपको दी है। बाकी जर्मनी की बात कर लेते हैं तो ये रहा मैप में जर्मनी, कैपिटल बर्लिन है, करेंसी है यूरो। यहाँ की चांसलर का नाम है एंजेला मर्केल और प्रेसिडेंट है फ्रैंक वॉल्टर स्टीनमेयर। अच्छा, जर्मनी के म्यूनिक में ही आपका हेडक्वार्टर है इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन का। इसके अलावा अभी जर्मनी ने अपनी जनता को कोरोना से बचाने के लिए कोविड वार्न एप्लीकेशन को भी लॉन्च किया था। और यहाँ से एक प्रश्न अभी हमने पढ़ा था, जर्मनी के पूर्व फुटबॉलर हैं, क्या नाम है उनका? मारियो गोमेज। पढ़ा था ना इनके बारे में, इन्होंने संन्यास की घोषणा कर दी है, फुटबॉलर हैं ये। और अभी आपको याद होगा जर्मनी के शांति पुरस्कार से किसको सम्मानित किया गया था? अमर्त्य सेन को। तो ये पॉइंट भी ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में फ्रांस के नए प्रधानमंत्री कौन बन गए हैं? तो आंसर होगा जीन कैस्टेक्स। अभी हमने कुछ दिन पहले ही पढ़ा था, फ्रांस के जो प्रधानमंत्री थे एडवर्ड फिलिप, उन्होंने इस्तीफा दे दिया था। तो अभी फ्रांस के जो प्रेसिडेंट हैं इमैनुअल मैक्रॉन, उन्होंने जीन कास्टेक्स को फ्रांस के नए प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया है। अच्छा, बाकी जो ये ऑप्शन है ये सारे अभी इंपॉर्टेंट है। एक तो हमने पढ़ा था गुडनी जोहानसन के बारे में, आइसलैंड के दोबारा से प्रेसिडेंट बने हैं। माइकल मार्टिन आयरलैंड के नए प्रधानमंत्री बने और लाजरस चकवेरा मलावी के नए राष्ट्रपति बने थे। अब बात फ्रांस की है तो ये देखिए मैप में फ्रांस, कैपिटल क्या है इसकी? पेरिस है। और आपको पता है ना 2024 के ओलंपिक कहाँ पे होने वाले हैं? फ्रांस पेरिस में होने वाले हैं। और पेरिस में ही आपको मिलेगा यूनेस्को का हेडक्वार्टर। इसके अलावा FATF financial action task force का हेडक्वार्टर भी यहीं पर है। और OECD यानी कि organisation for economic cooperation and development का हेडक्वार्टर भी यहीं पर है। इसकी करेंसी है यूरो, प्रेसिडेंट है इमैनुअल मैक्रॉन। अच्छा, फ्रांस से एक और पॉइंट मैं आपको बताता हूं, अभी इसी साल की बात है, फ्रांस की सरकार ने संजना कपूर को knight of the order of arts and letter सम्मान से भी सम्मानित किया था। ये पॉइंट भी ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में किस राज्य में इंतजार आपका सोशल मीडिया अभियान शुरू किया गया? आंसर होगा मध्य प्रदेश में। तो राज्य में पर्यटकों को आकर्षित करने के लिए मध्य प्रदेश पर्यटन बोर्ड ने एक सोशल मीडिया अभियान शुरू किया है और इस अभियान का नाम क्या है? इंतजार आपका। इसमें सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर एक टैगलाइन के साथ हर पर्यटन स्थल की विशेषताओं को आकर्षक तरीके से बता करके पर्यटकों को आकर्षित किया जा रहा है।
अब बात मध्य प्रदेश की है तो ये रहा मैप में मध्य प्रदेश, कैपिटल इसकी भोपाल है। हजारों बार बता चुका हूं आपको, भारत का पहला ई वेस्ट क्लिनिक आपका भोपाल में ही है, याद रखना ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है। मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान। गवर्नर, देखो गवर्नर से अभी हमने पढ़ा था ना, वैसे तो इसके गवर्नर लालजी दास टंडन है, लेकिन तबीयत खराब है, इलाज चल रहा है, तो यहाँ के गवर्नर का अतिरिक्त प्रभार यानी कि एडिशनल चार्जेस किसको दे दिया गया? उत्तर प्रदेश के गवर्नर को, जो कि हैं आनंदीबेन पटेल। इसके अलावा अभी मध्य प्रदेश में किल कोरोना अभियान शुरू हुआ था और अभी मध्य प्रदेश की बैतूल जिला पुलिस ने आस पास योजना को शुरू किया है मध्य प्रदेश में आत्महत्याओं की जो सुसाइड केस होते हैं उनको कंट्रोल करने के लिए। उसके अलावा मध्य प्रदेश ने निष्ठा विद्युत मित्र योजना शुरू की है, एक श्रम सिद्धि अभियान शुरू किया है और मुख्यमंत्री शहरी पथ व्यवसाय उत्थान योजना शुरू की है। कुछ और योजना मैं आपको बताऊं तो यहाँ पर रोजगार सेतु योजना शुरू की गई थी, दीदी वाहन सेवा शुरू की गई थी, बुखार क्लिनिक सेवा शुरू की गई थी और तो एफआईआर आपके द्वार योजना शुरू की गई थी। उसके अलावा मध्य प्रदेश के पुलिसकर्मियों को करमवीर पदक से सम्मानित करेंगे ऐसी घोषणा की थी मध्य प्रदेश सरकार ने। चरण पादुका पहल यहाँ पे शुरू की गई थी। मुख्यमंत्री जन कल्याण संबल योजना शुरू की गई थी। सबसे ज्यादा शिशु मृत्यु दर पूछा जाए तो मध्य प्रदेश आंसर करना। उसके अलावा कोविड नाइन्टीन योद्धा कल्याण योजना, जीवन अमृत योजना, जीवन शक्ति योजना और मिड डे मील राशन देने वाला पहला राज्य भी आपका मध्य प्रदेश ही है। उसके अलावा मध्य भारत का पहला मेगा फूड पार्क ये आपका कहाँ पे बना है? मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश के देवास में। कुछ नेशनल पार्क्स में आपको हमेशा बताता हूँ, जैसे कि बांधवगढ़ नेशनल पार्क, ये रॉयल बंगाल टाइगर्स की बड़ी आबादी के लिए जाना जाता है। और यहाँ पे आपको मिलेगा Kanha national park, Van Vihar national park, Sanjay national park, एक संजय गांधी नेशनल पार्क भी होता है जो कि महाराष्ट्र में है। बाकी पन्ना नेशनल पार्क आपको यहाँ मिलेगा, Satpura national park, Madhav national park, Pench national park, ये सब आपको यहाँ मिलेंगे। बढ़ते हैं आगे। और गाइज अगर वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज इसे लाइक करते हुए चलना। देखिए आप लोगों ने अभी लाइक किया है या नहीं किया है, नहीं किया है तो अभी इसको लाइक कर दीजिए, लास्ट तक आप लोग भूल जाओगे मैं कह रहा हूँ। और हाँ, इसे शेयर भी जरूर कर देना अपने दोस्तों के साथ में। और अगर आप में से कोई स्टूडेंट इस चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहा है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने के बाद में पास में बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि आगे के आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें, ताकि आपसे कोई भी वीडियो मिस न हो। बेल आइकन को प्रेस करना जरूरी है। चलिए बढ़ते हैं आगे। फिर है, हाल ही में किस राज्य ने एक ही दिन में 25 करोड़ से ज्यादा पौधे लगा करके एक नया रिकॉर्ड बनाया है? आंसर होगा उत्तर प्रदेश ने। तो अभी उत्तर प्रदेश में मिशन वृक्षारोपण 2020 अभियान के तहत 5 जुलाई को एक ही दिन में 25 करोड़ से ज्यादा पौधे लगा करके एक नया रिकॉर्ड बना दिया। आपको याद होगा शायद पिछले साल भी हम लोगों ने पढ़ा था जब उत्तर प्रदेश ने ही 22.6 करोड़ पौधे लगा करके एक रिकॉर्ड बनाया था। तो इस वृक्षारोपण अभियान का मेन उद्देश्य क्या था? यही था कि बच्चों और बूढ़ों को कोरोना संकट से दूर रखना और उन पौधों को लगाना जिनमें औषधीय गुण हो।
अब बात उत्तर प्रदेश की है तो येरा मैप में उत्तर प्रदेश कैपिटल इसकी लखनऊ है और लखनऊ किस नदी के किनारे स्थित है तो गोमती नदी के किनारे। और हमारे जो रक्षा मंत्री जी हैं राजनाथ सिंह जी, उनका निर्वाचन क्षेत्र भी है लखनऊ। मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ और गवर्नर के बारे में मैं आपको बता चुका हूं आनंदीबेन पटेल है। किस राज्य के गवर्नर का एडिशनल चार्जेस मिला इनको तो मध्य प्रदेश। अच्छा, इसके अलावा उत्तर प्रदेश से क्या याद आता है? अभी आपको याद आ रहा होगा जो कुशीनगर एयरपोर्ट है उसको इंटरनेशनल एयरपोर्ट का दर्जा मिलेगा। अच्छा, पहले अपन बात कर लेते हैं कि उत्तर प्रदेश किन किन मामलों में अभी फर्स्ट नंबर पे रहा। तो पूल टेस्टिंग करने वाला पहला राज्य बना था उत्तर प्रदेश। उसके अलावा जियो टैग कम्युनिटी किचन शुरू करने वाला पहला राज्य आपका उत्तर प्रदेश ही है, गूगल के साथ मिलकर के। उसके अलावा वर्चुअल कोर्ट के जरिए जन सुनवाई करने वाला पहला राज्य भी उत्तर प्रदेश है। उसके अलावा कोविड नाइन्टीन मरीजों के लिए एक लाख बिस्तर तैयार करने वाला पहला राज्य भी आपका उत्तर प्रदेश ही है। और राज्य के सभी अस्पतालों में वेंटिलेटर बेड की सुविधा वाला देश का पहला राज्य उत्तर प्रदेश ही है। उसके अलावा कोविड नाइन्टीन मरीजों को रेल के डिब्बों में बने आइसोलेशन वार्ड में रखने वाला पहला राज्य भी बना है उत्तर प्रदेश। और उत्तर प्रदेश मनरेगा के तहत श्रमिकों को सबसे ज्यादा रोजगार देने वाला पहला राज्य भी बना था। तो ये सारे पॉइंट्स मैंने आपको बता दिए उत्तर प्रदेश से, जिन मामलों में भी उत्तर प्रदेश टॉप पे था, तो ये आपको याद रखने। बाकी हम बढ़ते हैं आगे। फिर अभी हाल ही में किस आईआईटी के छात्रों ने कोपाल 19 एप्लीकेशन को शुरू किया है? तो आंसर होगा आईआईटी दिल्ली। तो अभी आईआईटी दिल्ली के छात्रों ने एम्स के डॉक्टरों के साथ मिलकर के प्लाज्मा दाताओं यानी कि प्लाज्मा डोनर को ट्रैक करने के लिए ये कोपाल 19 एप्लीकेशन को शुरू किया है। अच्छा, आईआईटी दिल्ली, अभी आईआईटी दिल्ली किन कारणों से न्यूज में था? एक तो आपको याद होगा इसने पहला एंटी माइक्रोबियल और वॉशेबल यानी कि धो करके फिर से यूज करने वाला एक मास्क बनाया था जिसका नाम रखा था एन सेफ। उसके अलावा इसने प्रकृति नाम से एक डैशबोर्ड भी बनाया था कोविड नाइन्टीन के प्रसार की भविष्यवाणी करने के लिए। बाकी ये IIT's भी अभी न्यूज में थे, जैसे कि अभी आईआईटी रुड़की के बारे में तो हमने कल परसों ही पढ़ा था कि आईआईटी रुड़की के रिसर्चर्स ने कीटाणु शोधन यानी कि डिसइंफेक्शन बॉक्स भी बनाया है जिसका नाम रखा है यूनिसेवियर। इसके अलावा आईआईटी रुड़की ने प्राणवायु नाम से लो कॉस्ट पोर्टेबल वेंटिलेटर बनाया था। उसके अलावा आईआईटी रुड़की के प्रोफेसर ने एक सॉफ्टवेयर डेवलप किया था जिसमें पांच सेकंड में कोविड नाइन्टीन का पता लगाया जा सकता है एक्सरे स्कैन को यूज करके कि उस व्यक्ति को कोरोना है या नहीं है। बाकी आईआईटी मद्रास तो काफी कारणों से न्यूज में था। सबसे इंपॉर्टेंट तो एक पॉइंट याद रख लो, अभी इसने प्रोग्रामिंग और डेटा साइंस में दुनिया का पहला ऑनलाइन बीएससी डिग्री कोर्स शुरू किया है। इसके अलावा भारत की पहली हाइपरलूप पोड प्रतियोगिता का आयोजन यहीं पे किया जाएगा। और अभी जो एचआरडी मंत्रालय ने जो नेशनल इंस्टीट्यूट रैंकिंग जारी की है उसमें ओवरऑल कैटेगरी में टॉप पे रहा था आईआईटी मद्रास। बाकी आईआईटी बॉम्बे अभी इसने ध्रुव नाम से एक चिप डेवलप की है और क्वारंटाइन एप्लीकेशन इसने बनाई थी और डिजिटल स्टेथोस्कोप आयुष सिंह किसने बनाया था। तो ये सारे पॉइंट्स याद रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में डीआरडीओ के द्वारा बनाए गए कोविड अस्पताल के वार्डों का नाम किसके नाम पर रखने की घोषणा की गई है? तो आंसर होगा गलवान घाटी में शहीद सैनिकों के नाम पर।
गलवान घाटी जहां पे चीन के सैनिकों के साथ झड़प हुई थी और हमारे 20 जवान शहीद हो गए थे, तो उन्हीं के नाम पे इन वार्डों के नाम रखे जाएंगे। तो डीआरडीओ ने दिल्ली में ये अस्थायी कोविड 19 अस्पताल बनाया है जो कि 1000 बेड की सुविधा वाला है। और इसमें इन वार्डों के जैसे वार्ड होते हैं ना हॉस्पिटल में, ward number one, ward number two, तो इन वार्डों के नाम जो गलवान घाटी में शहीद हुए हमारे सैनिक उनके नाम पे रखे जाएंगे। और डीआरडीओ ने यह अस्पताल मात्र 12 दिन में बनाया है। अच्छा, इस अस्पताल का नाम क्या रखा है? नाम बड़ा इंटरेस्टिंग है, ध्यान से सुनना। इसका नाम है सरदार वल्लभ भाई पटेल कोविड 19 अस्पताल। अब मैंने आपसे ऐसा क्यों बोला नाम बड़ा इंटरेस्टिंग है? भाई पटेल जी का नाम हमने पहली बार तो सुना ही नहीं है। वो इसलिए बोला क्योंकि ये नाम आपको कंफ्यूज कर सकता है। अब ध्यान से सुनो, मैंने आपको कल ही बताया था कि दिल्ली सरकार ने दस हजार बेड वाला सबसे बड़ा अस्थायी कोविड अस्पताल बनाया है और उसका नाम क्या रखा था? Sardar Patel Covid care centre. और डीआरडीओ ने जो ये बनाया है एक हजार बेड वाला अस्पताल, इसका नाम क्या रखा है? सरदार वल्लभ भाई पटेल कोविड 19 अस्पताल। तो इसीलिए मैंने आपको बोला ये नाम आपको कंफ्यूज कर सकता है और मैंने आपका कंफ्यूजन क्लियर भी कर दिया। अच्छा, अब डीआरडीओ ने बनाया है तो इसके बारे में जान लीजिए। डीआरडीओ मतलब होता है defence research and development organisation. स्थापना 1958 में हुई थी और 1958 में किसकी स्थापना और हुई थी? नासा की स्थापना भी 1958 में हुई थी। हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और इसके अध्यक्ष का नाम है जी सतीश रेड्डी, जिनको पिछले साल मिसाइल सिस्टम अवार्ड भी मिला था। डीआरडीओ का मोटो क्या है? Strength origin is in science. अभी आपको याद होगा कि डीआरडीओ ने केमिकल फ्री कीटाणु शोधन के लिए एक यूवी अल्ट्रावायलेट डिसइंफेक्शन टावर भी बनाया था। इसके अलावा Dhruvs, D H R U V S, Dhruvs नाम से अल्ट्रावायलेट बेस्ड सैनिटाइजर भी विकसित किया था डीआरडीओ ने। इसके अलावा भी डीआरडीओ ने जर्मी क्लीन नाम से एक सैनिटाइजिंग चैम्बर भी बनाया था, जिसमें सुरक्षा बलों की वर्दी जो होती है, जो ड्रेस होती है, उसको कीटाणु रहित करने के लिए। तो ये पॉइंट्स भी ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर है, हाल ही में उड़ीसा सरकार ने हरित आवरण को बढ़ाने के लिए किस नाम से एक पहल को शुरू किया है? तो आंसर होगा सबुजा उड़ीसा। तो उड़ीसा सरकार ने राज्य में वृक्षारोपण के माध्यम से हरित आवरण बढ़ाने के लिए सबुजा उड़ीसा पहल को शुरू किया है। तो इसमें क्या होगा? इसमें एक रुपए की दर से लोगों को बीज बांटे जाएंगे ताकि वो ज्यादा से ज्यादा बीज लगाएं, ज्यादा से ज्यादा पौधे लगाएं। और इसी तरह से अभी आपको याद भी होगा, दिल्ली सरकार ने भी पौधे लगाओ पर्यावरण बचाओ अभियान शुरू किया था। अच्छा बताओ, देश में कितने नगर वन बनाए जाएंगे? तो याद रखना 200। बाकी अगर बात उड़ीसा की है तो ये रहा मैप में उड़ीसा, कैपिटल इसकी भुवनेश्वर है। और खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का इस साल जो पहला संस्करण हुआ था वो भुवनेश्वर में ही हुआ था, जिसे किसने जीता था? पंजाब की सरकार ने। और भारतीय Railway ने वेस्ट टू एनर्जी प्लांट स्थापित किया है भुवनेश्वर में ही। उड़ीसा के गवर्नर हैं गणेशी लाल, मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक। नवीन पटनायक से दो पॉइंट याद रखना। एक तो अभी इन्होंने अपने पिता के ऊपर एक बुक लॉन्च की थी जिसका नाम था the adventure of daredevil democrat. और अभी पेटा ने नवीन पटनायक को हीरो टू एनिमल अवार्ड दिया था। पेटा जानवरों के हितों के लिए काम करने वाली एक संस्था है और पेटा मतलब होता है people for the ethical treatment of animal. और अभी उड़ीसा हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस भी बने थे जिनका नाम है मोहम्मद रफीक। इसके अलावा अभी हमने पढ़ा था कल ही उड़ीसा ने बलराम योजना भी शुरू की है काय के लिए, जो भूमिहीन किसान है जिनके पास जमीन नहीं है उनको लोन देने के लिए। और उड़ीसा में जगन्नाथ रथ यात्रा को भी मंजूरी दे दी थी सुप्रीम कोर्ट ने। और कोविड केयर होम भी शुरू किए गए थे उड़ीसा में ही। उसके अलावा जनजातीय छात्रावासों हॉस्टल्स के लिए आईएसओ सर्टिफिकेट पाने वाला पहला राज्य भी बना है उड़ीसा। और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखो, अभी बंदे उत्कल जननी को स्टेट सॉन्ग का दर्जा मिल गया है, जिसको लिखा था के लक्ष्मीकांता महापात्रा ने। उसके अलावा आप याद रख सकते हो जैसे कि मो कार्यक्रम, मो जीवन पहल, मो प्रतिभा पहल, और मैंने तो आपको बताया भी एक शॉर्टकट कि कोई भी पहल हो, कोई भी कार्यक्रम हो, कोई भी योजना हो, अगर वो मो से स्टार्ट हो रहा है तो वो उड़ीसा का ही होगा, ये आप याद रख लो। अच्छा, ये प्रश्न एग्जाम में काफी पूछा गया है कि ब्लैक पगोडा टेम्पल किसे कहते हैं? कोणार्क सन टेम्पल को ही कहते हैं। और आपका जो दस रुपए का नोट होता है उस पर कोणार्क सन टेम्पल का ही चित्र अंकित है। और कोणार्क सन टेम्पल अभी न्यूज में क्यों था? क्योंकि एक तो कोणार्क सन टेम्पल और एक स्टेच्यू ऑफ यूनिटी जो कि गुजरात में है, इनको आइकॉनिक साइट में शामिल किया गया था। और कोणार्क सूर्य मंदिर के सौरकरण यानी कि सेल यानी कि सोलराइजेशन भी किया जाएगा, ऐसी भी घोषणा हुई है। उसके अलावा और स्टैटिक पॉइंट मैं आपको बताता हूं, जैसे कि लॉन्गेस्ट डैम ऑफ इंडिया आपको मिलेगा यहीं पे उड़ीसा में, जिसका नाम है हीराकुद डैम। किस नदी पर है? तो महानदी पर है। और बाराबत्ती स्टेडियम ये भी बहुत एग्जाम में आता है, ये कटक उड़ीसा में आपको मिलेगा। और ये जो आप देख रहे हो ये भारत की सबसे बड़ी और दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी खारे पानी की तटीय झील है, जिसे लगून झील भी बोलते हैं, इसका नाम है चिल्का लेक। तो ये सारे पॉइंट्स याद रखना, ये सारे इंपॉर्टेंट है जो मैंने आपको बताए। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में कोरोना संक्रमित सामग्री फेंकने के लिए इंदौर नगर निगम ने कौन सा रंग का डस्टबिन निर्धारित किया है? तो आंसर होगा पीले कलर का। तो इंदौर में जगह जगह पर जो डस्टबिन लगाए गए हैं जिनमें कोरोना वायरस से संक्रमित मास्क वगैरह या ग्लव्स वगैरह सब फेंके जा सकते हैं, पीले रंग के होंगे ये। और इंदौर नगर निगम तो वैसे ही मशहूर है क्योंकि इंदौर भारत का सबसे साफ शहर रहा है स्वच्छ सर्वेक्षण 2018 और 2019 में। इसके अलावा आपको बता दूं कि इंदौर भारत का पहला शहर बना था जहां पे शहर को सैनिटाइज करने के लिए ड्रोन्स का इस्तेमाल किया गया था। और इंदौर किस कारण से न्यूज में था? हाँ, एक तो भारत की तीसरी प्राइवेट ट्रेन जो आपकी चली थी वो इंदौर और वाराणसी के बीच में ही शुरू हुई थी। उसके अलावा जो इंदौर का जो देवी अहिल्याबाई होलकर हवाई अड्डा है वो अब इंटरनेशनल एयरपोर्ट बन गया है। और यहाँ से जो पहली उड़ान उड़ी थी वो दुबई के लिए उड़ी थी। उसके अलावा जो आईफा अवार्ड्स है, जो आईफा अवार्ड्स होते हैं वो इस साल इंदौर में ही होना प्रस्तावित है। इसके अलावा इंदौर से एक और पॉइंट बताता हूँ कि देश का पहला और दुनिया का दूसरा इन्फेंट्री म्यूजियम ये भी आपका इंदौर में ही खुलेगा। और इंदौर आपके मध्य प्रदेश में है और मध्य प्रदेश के बारे में आपको डिटेल से पीछे बता चुका हूं, तो अभी हम बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में सीबीएसई ने किसके साथ मिलकर के शिक्षकों और छात्रों के लिए ट्रेनिंग प्रोग्राम शुरू किया है? तो आंसर होगा फेसबुक के साथ। तो अभी सीबीएसई और फेसबुक ने मिलकर के डिजिटल सेफ्टी और ऑनलाइन वेल बीइंग यानी कि डिजिटल सुरक्षा और ऑनलाइन कल्याण पर टीचर्स और स्टूडेंट्स को ट्रेनिंग देने के लिए एक प्रोग्राम शुरू किया है। तो इसमें स्टूडेंट्स को ऑनलाइन सुरक्षा से अवगत कराया जाएगा ताकि वो एक जिम्मेदार डिजिटल यूजर बने और खतरे की पहचान करके उसकी रिपोर्ट कर सके। अच्छा, सीबीएसई से एक पॉइंट याद रखना, अभी इसके नए अध्यक्ष बने थे जिनका नाम है मनोज आहूजा। फेसबुक का जो हेडक्वार्टर कैलिफोर्निया यूएस में है और इसके फाउंडर और सीईओ हैं मार्क जकरबर्ग। तो ये भी याद रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में क्रिकेट दक्षिण अफ्रीका के वार्षिक पुरस्कार 2020 में किस क्रिकेटर को male cricketer of the year चुना गया? तो आंसर होगा क्विंटन डी कॉक को। तो क्रिकेट साउथ अफ्रीका के एनुअल अवार्ड्स 2020 में क्विंटन डी कॉक को men's cricketer of the year के रूप में नामित किया गया है। साथ में आपको बता दूं ये test cricketer of the year भी रहे हैं। जबकि अगर बात करेंगे women's cricketer of the year के रूप में किसको चुना गया, तो लॉरा वोल्वार्ट को, और साथ ही में ये one day cricketer of the year भी चुनी गई हैं। अब बात साउथ अफ्रीका की है, तो ये रहा मैप में साउथ अफ्रीका। देखो इसकी कैपिटल बड़ी इंटरेस्टिंग है, तीन कैपिटल आपको यहाँ पे मिलेगी। केपटाउन जो कि इसकी लेजिस्लेटिव कैपिटल है, प्रिटोरिया इसकी एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल है, और एक और है ब्लोमफोंटेन, ये जुडिशियल कैपिटल है। करेंसी है साउथ अफ्रीकन रैंड और प्रेसिडेंट है सिरिल रमाफोसा। तो अब बात करेंगे कल की वीडियो में पूछे गए प्रश्न के उत्तर की। तो कल के वीडियो में आपसे पूछा गया था कि CMFRI की रिपोर्ट के अनुसार कौन सा राज्य 2019 में समुद्री मछली उत्पादन में टॉप पर रहा, तो आंसर था इसका तमिलनाडु। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है। और गाइज एक बार चेक कर लीजिए, आपने इस वीडियो को लाइक तो कर दिया है ना, अगर करना भूल गए हैं तो एक थम्स अप इस वीडियो को जरूर दीजिएगा अगर आपको अच्छा लगा है तो, और इसे अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना मत भूलिएगा। तो गाइज इन सभी क्वेश्चंस का क्विज बना करके मैंने एप्लीकेशन पे अपलोड कर दिया है, तो अगर आपने वीडियो बिल्कुल ध्यान से देख लिया है तो वहां जाइए और इन सभी क्वेश्चंस का आप प्रैक्टिस लगा लीजिए ताकि ये सारे क्वेश्चंस आपको अच्छी तरीके से याद हो जाए। और जो नए स्टूडेंट इसे पहली बार देख रहे हैं, आपको बता दूं कि क्विज में अब रैंकिंग फीचर भी ऐड हो चुका है, तो अगर आप कम समय में ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन राइट करते हो तो आपका नाम आपके फोटो के साथ टॉप टेन स्टूडेंट्स में आपको दिखाई देगा। आपको ही नहीं, जितने भी लोग क्विज लगाएंगे उन सबको दिखाई देगा, कुछ इस तरीके से, ताकि आपको भी एक अंदर से मोटिवेशन मिल सके कि आपको भी यहां तक पहुंचना है, ताकि सब लोग आपको टॉप टेन में देख सकें। और वैसे भी आप तो आपके इन Current Affairs का रिवीजन करवाने के लिए मैं इसका ऑडियो भी तैयार कर रहा हूं, तो दिन में चार से पांच मिनट निकाल करके वो आप ऑडियो सुन लीजिए ताकि आपका इन Current Affairs का फिर से रिवीजन हो जाए। क्योंकि आपको पता है चीजों को पढ़ना इंपॉर्टेंट है, लेकिन समय समय पर उनका रिवीजन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। रिवीजन नहीं करोगे तो वो सारी चीजें आप भूल जाओगे। तो आप ही के लिए मैं इसका रिवीजन ऑडियो तैयार कर रहा हूँ, तो उस ऑडियो का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां जाकर के आप मुझे फॉलो कर लीजिए। और फॉलो करने के बाद में पास में जो बेल आइकन आएगा आप उसे जरूर दबा लेना, ताकि जब भी मैं ऑडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और एप्लीकेशन अगर अभी तक आपने डाउनलोड नहीं किए तो उसका लिंक भी आपको नीचे मिल जाएगा, वहीं पे आपको क्विज, वीडियो, पीडीएफ सब मिल जाएंगे। तो इस प्रश्न का उत्तर आता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करिए। चलिए अब मिलते हैं Current Affairs के रिवीजन वीडियो में। Thank you guys.